तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, भारतीय डाक विभाग यानी कि इंडिया post office GDS की अगर मैं बात करूंगा तो मुझे मालूम है लाखों और हजारों बच्चे ऐसे होंगे ना जो कि GDS की नई भर्ती का इंतजार काफ़ी बेसब्री के साथ कर रहे थे पिछले तीन या चार महीने से। लेकिन जनवरी का महीना भी चला गया, फरवरी का महीना भी फुर्र से उड़ गया और आज तारीख है एक मार्च दो हज़ार चौबीस। लेकिन GDS की नई भर्ती फ्रेशर कैंडिडेट के लिए एबीपीएम, बीपीएम और ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर अभी तक नहीं आई है। देखिए, इस पर मैंने एक सेपरेटेड वीडियो भी बनाया था और आप सभी लोग को बताया था कि जितने भी बच्चे GDS में नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं ना, आप लोग प्लीज़ अभी इंतजार मत कीजिए क्योंकि अब भर्ती नहीं आएगी। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि अगर भर्ती आनी होगी ना तो उनतीस या अट्ठाईस फरवरी से पहले पहले कोई ना कोई notification आ जाएगा और अगर भर्ती नहीं आएगी तो ये जान के चलिए कि फिर लोकसभा चुनाव के बाद में ही आपको भर्ती देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इसी के रिगार्डिंग आपको मालूम है GDS का सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो काफ़ी लंबा है, तो काफ़ी सारे बच्चे जो हैं वो तरह तरह के सवाल किया करते हैं, वो न्यू भर्ती को लेकर के हो या फिर रिज्वाइनिंग को लेकर के हो या फिर मतलब कि फर्स्ट और सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है, उनकी ज्वाइनिंग कब होगी, मतलब काफ़ी तरह तरह के सवाल है वो बच्चे पूछ रहे थे। तो मुझे लगा कि इस पर एक वीडियो बना करके आपको जवाब दे दिया जाए। और एक बात मैं आपको शुरुआत में ही बता देना चाहता हूँ कि देखिए, अगर आपके मन में भी किसी प्रकार का कोई सवाल होना GDS या फिर अदर गवर्नमेंट वैकेंसीज के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट सेक्शन में सवाल पूछ सकते हो, मैं उसका आपको या तो रिप्लाई दूंगा या तो सेपरेटेड वीडियो बना करके मैं आपको जानकारी दूंगा। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे अच्छा सवाल जो है बच्चे इस बार, इस बार पूछ रहे थे। सबसे पहला सवाल क्या है विद्यार्थियों के द्वारा पूछा गया कि सर ये बताइए, GDS में एक बार रिजाइन देने के बाद उसे क्या दोबारा रिज्वाइन किया जा सकता है या नहीं। दोस्तों एक बहुत ही अच्छा सवाल है और देखिए मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूं कि अधिकतर सरकारी विभाग में दोबारा रीज्वाइन करने का जो है विकल्प रहता है, लेकिन उनमें कुछ कंडीशन होती हैं। दोस्तों तीन कंडीशन मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है ना। इस चीज़ को आप लोग अच्छी तरीके से समझिएगा, नहीं तो बाद में फिर क्या होगा कि इधर उधर वीडियो देखते रहेंगे, कोई मतलब बनेगा नहीं, ठीक है ना। पहला कंडीशन ये होता है कि जब इस्तीफा आप दे रहे हो तो आपके ईमानदारी पर किसी प्रकार का कोई सवाल ना उठ रहा हो। दूसरा, आपके कैरेक्टर की अगर मैं बात करूंगा तो उस पर कोई उंगली ना उठा सके। और तीसरे नंबर की मैं बात करूंगा तो आपके कार्य दक्षता यानी कि जो कार्य क्षमता है ना उस पर सवाल नहीं उठ रहा होगा। और तब अगर आप रिजाइन दिए हैं तब तो एक्सेप्ट तो हो जाएगा, लेकिन उसके बाद अगर आप रिजाइन करना चाहते हैं तो रिजाइन कर सकते हैं, अगर इन तीन चीज़ों में आपके ऊपर किसी प्रकार का उंगली नहीं उठ रहा हो, सवाल नहीं उठ रहा हो तो। क्योंकि देखिए जितने भी सरकारी विभाग होते हैं ना उसमें एक विकल्प रहता है कि अगर आप इस्तीफा दे चुके हो तो आप बाद में दोबारा रिजाइन रिजाइन भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो उसके कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं और वो सभी टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में अगर मैं बताने लगूंगा तो वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो आप लोग ये जान के चलिए कि जी हाँ, आप दोबारा जो है रिज्वाइन कर सकते हैं ये किसी भी गवर्नमेंट वैकेंसीज में। अधिकतर गवर्नमेंट वैकेंसीज में देखिए ये विकल्प दिया रहता है। हो सकता है कि एक आध गवर्नमेंट वैकेंसी में ये विकल्प ना दिया हो तो उसे अपवाद के रूप में ले सकते हैं, लेकिन अधिकतर सरकारी क्षेत्र में क्या होता है कि ये विकल्प रहता है कि आप दोबारा रिज्वाइन कर सकते हो। अब दूसरे नंबर की अगर मैं बात करूंगा तो सवाल ये है, बच्चों के द्वारा पूछा गया कि सर ये बताइए GDS की अदर वैकेंसी आ रही है पर एबीपीएम बीपीएम फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भर्ती क्यों नहीं आ रही। तो स्टूडेंट था ना, वो पूछ रहा था कि जो भर्ती आ रही है वो डिपार्टमेंटल भर्ती निकाली जा रही है और फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भर्ती क्यों नहीं आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जो डिपार्टमेंटल भर्ती होती है ना, जो डिपार्टमेंटल भर्ती होती है उसका सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता है, ठीक है ना, बहुत छोटा होता है, जिससे कि आसानी से कम समय में उस सिलेक्शन प्रोसेस को पूरा किया जा सकता है। क्योंकि फ्रेशर कैंडिडेट की अगर मैं भर्ती की बात करूंगा तो करीब करीब जो अब की अगली बार भर्ती आएगी ना, वो लगभग लगभग चालीस हज़ार से ज़्यादा पदों पर आपको भर्ती देखने को मिलेगी, जिसमें कि एबीपीएम, बीपीएम और एक और पोस्ट जोड़ा गया है GDS पैकर। आप सभी लोग को मालूम होगा, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था, ठीक है ना। तो तीन प्रकार के पदों पर भर्ती आएगी, जिसमें कि चालीस हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्ती आएगी। तो आप सभी लोग को मालूम है कि ना जाने कितने लिस्ट निकलते हैं, first list, second list, third list, four, fourth list. अभी आप सभी लोगों ने देखा होगा स्पेशल ड्राइव की जो वैकेंसी का सिलेक्शन प्रोसेस चल रहा था उसके टोटल दस मेरिट सूची आई है। मतलब कि बच्चों का सिलेक्शन जो है वो किसी ना किसी लिस्ट में तो हो ही जाना ही है, जान के चलिए। अगर आपके करीब करीब eighty percent, eighty percent plus marks हैं तो उसमें से भी डिपेंड ये करता है कि अगर आप S C S T category के अंतर्गत आते हो तो कम परसेंट और भी कम परसेंट में सिलेक्शन होता है। अगर आप पी एच हैंडीकैप हो तो और भी कम परसेंट में सिलेक्शन होता है। तो कुल मिला के कहने वाली बात यह है कि सिलेक्शन हो जाता है। तो इसमें क्या है कि जो फ्रेशर कैंडिडेट के लिए जो भर्ती आती है ना, उसका सिलेक्शन प्रोसेस ज़्यादा लंबा होता है और यही वजह है कि डिपार्टमेंटल भर्तियां निकाली जा, जा रही हैं, लेकिन फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भर्तियां जो है वो नहीं निकाली जा रही हैं। और ये भर्ती अभी आपको देखने को नहीं मिलेगा। हो सकता है कि मार्च के फर्स्ट वीक में, काफ़ी सारे बच्चे कह रहे थे कि सर मार्च के फर्स्ट वीक में आ जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ नाइन्टी परसेंट यार बिल्कुल चांस नहीं है, ये जान के चलिए। दस परसेंट चांस है कि शायद आ जाए, शायद आ जाए, ठीक है ना, लेकिन 90 परसेंट चांस है कि नहीं आएगी भर्ती लोकसभा चुनाव के बाद में ही। देखिए मार्च और अप्रैल ये दो महीने तो बिल्कुल भूल जाइए, मई या फिर जून में आपको नई भर्ती जो है वो देखने को मिलेगी फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। आइए अब आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल ये है बच्चों का कि सर ये बताइए, सर मेरा सेकंड लिस्ट में नाम आया था, फर्स्ट और सेकंड डीवी दोनों कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी तक ज्वाइनिंग नहीं मिली है, ज्वाइनिंग मुझे कब मिलेगी? तो इस पर भी मैंने एक सेपरेटेड वीडियो बना करके आपको बताया था। देखिए दो वैकेंसी का सिलेक्शन प्रोसेस चल रहा है, ठीक है ना, आप सभी लोग को मालूम होगा। हालांकि जो पहली वैकेंसीज की अगर मैं बात करूंगा तो शेड्यूल सेकंड, यानी कि दोस्तों शेड्यूल सेकंड की मैं बात करूंगा तो तीस हज़ार इकतालीस पदों पर जो है ये भर्ती आई हुई थी, आप सभी लोग को मालूम ही होगा। और इसमें देखिए हुआ क्या था कि आ, मतलब कि टोटल छः मेरिट सूची जारी की गई थी, ठीक है ना। उसके बाद किसी प्रकार का कोई भी मेरिट सूची जारी नहीं किया गया था और इसका सिलेक्शन प्रोसेस के लास्ट डेट तो बहुत ही पहले खत्म हो चुका है। इसके अलावा एक स्पेशल ड्राइव, स्पेशल ड्राइव करके भर्ती आई थी, जिसमें क्या हुआ था कि 12,828 सीटों पर भर्ती आई थी। अगर इन दोनों वैकेंसीज की अगर मैं बात करूंगा ना तो दोस्तों करीब करीब अभी 20,000 से ज़्यादा बच्चे ऐसे ऐसे हैं जिनके की फर्स्ट और सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी उनको जो है ज्वाइनिंग नहीं दिया गया है और ये ज्वाइनिंग अभी आपको मिलेगा भी नहीं। अब देखिए इतने दिन से आप लोग वेट कर रहे थे ना, अब आपको करीब करीब दो या ढाई महीने और वेट करना पड़ेगा। लोकसभा चुनाव के बाद में ये आपको ज्वाइनिंग दिया जाएगा। जितने भी बच्चे जितने भी बच्चों का फर्स्ट और सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो गया है ना, तो आप लोग बिल्कुल भी मत घबराइए, लोकसभा चुनाव के बाद में आपको ज्वाइनिंग दे दिया जाएगा, ठीक है ना। इंटीमेशन आपके मोबाइल पे भेजा जाएगा या फिर सीधे post office के द्वारा आपके घर पे जो है ट्रेनिंग लेटर, ज्वाइनिंग लेटर जो आता है ना, वो आपके घर पे आ जाएगा, ठीक है, बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। अगला सवाल यह है बच्चों के द्वारा पूछा गया कि सर ये बताइए बारह चौबीस छत्तीस रूल जो है वो कब पारित होगा। देखिए काफ़ी सारे यूट्यूबर ऐसे हैं दोस्तों जो कि अफवाह उड़ाया करते हैं कि बारह चौबीस छत्तीस रूल जो है लागू हो गया, नई भर्ती आ गई, टीआरसीए लागू हो गया, मतलब झूठ मूठ का जो अफवाह जो है ना वो उड़ाया करते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ, देखिए इस प्रकार की जो चैनल होते हैं इस प्रकार की वीडियोज़ को आप लोग बिल्कुल देखना बंद कर दीजिए। देखिए किसी भी प्रकार का अभी बारह चौबीस छत्तीस रूल पारित नहीं किया गया है और ये आपको कोई भी ऑथेंटिक नहीं बता सकता है कि बारह चौबीस छत्तीस रूल जो है वो कब पारित किया जाएगा, कोई भी नहीं बता सकता है, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है ना। क्योंकि देखिए ये इंटरनल प्रोसेस है, ठीक है ना। जब तक इंटरनल प्रोसेस जो है उसका कोई notification नहीं आएगा, कोई सर्कुलर नहीं जारी किया जाएगा, तब तक किसको पता चलेगा, कुछ भी नहीं पता चलेगा दोस्तों। तो ये जान के चलिए कि लोकसभा चुनाव से पहले तो कुछ भी नहीं होने वाला है। बारह चौबीस छत्तीस रूल, हालांकि इसमें जो है जो पुराने कर्मचारी जो काम कर रहे हैं काफ़ी दिन से GDS में, उनको यहाँ पर काफ़ी राहत देखने को मिलेगा, लेकिन अभी तक जो है ये चीज़ इंप्लीमेंट नहीं किया गया है। और अगर इसके रिगार्ड में किसी प्रकार का कोई ऑफिशियल notification आएगा, कोई मतलब कुछ भी जानकारी आएगी ना, तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दूंगा, ठीक है। अगला सवाल यह है कि सर ये बताइए स्पेशल ड्राइव दसवीं लिस्ट में वालों का सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा। देखिए ये बहुत ही अच्छा सवाल है क्योंकि दसवीं मेरिट सूची वालों का फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की अगर मैं बात करूंगा तो इक्कीस फरवरी तक लास्ट डेट रखा गया था। हालांकि वे लोग जो कि फर्स्ट डीवी के लिए छूट गए थे उनको पाँच दिन का एक्स्ट्रा समय और दिया गया था। तो कुल मिलाकर कहने वाली बात यह है कि छब्बीस फरवरी 2024 तक टेंथ मेरिट सूची का फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चला है। मैं स्पेशल ड्राइव की वैकेंसीज की बात कर रहा हूं जिसमें कि बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस सीटों पर भर्ती आई थी। इस चीज़ को आप लोग समझिएगा, ठीक है ना। तो 26 फरवरी 2024 तक फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चला है। उसके बाद 10 से 12 दिन का समय लिया जाता है सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को स्टार्ट करने में। आपके मोबाइल पर इंटीमेशन जो है वो भेज दिया जाएगा सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के। तो आप लोग बिल्कुल भी मत घबराइएगा, ठीक है ना। मार्च के फर्स्ट वीक में या फिर दस मार्च से पहले पहले जो है आपका जो है सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लिया जाएगा। आप लोग को घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है ना, बस ठीक है, निश्चिंत रहिए, आराम से सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी जो है इसी सप्ताह करवा लिया जाएगा। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। काफ़ी सारे विद्यार्थी थे जो कि जिनके मन में तरह तरह के सवाल चल रहे थे, तो अगर आपके मन में भी किसी प्रकार का कोई सवाल चल रहा हो GDS के रिगार्डिंग में, भारतीय डाक विभाग के रिगार्डिंग में, तो आप सवाल कर सकते हो। कमेंट सेक्शन खुला है, आप ही के लिए खुला है। आप सवाल करोगे तो मैं उसका रिप्लाई भी दूंगा, या फिर अगर रिप्लाई नहीं दूंगा तो इसी तरह सेपरेटेड वीडियो बना करके आपको मैं आपको जानकारी दे दूंगा, ठीक है ना। और अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम चैनल पर जरूर से जरूर जुड़िए, वहां से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और एक बात और कहूँगा दोस्तों जाते जाते कि देखिए आप लोग GDS के अलावा अदर गवर्नमेंट वैकेंसीज की तरफ भी ध्यान दीजिए, क्योंकि आपको मालूम है कि दो से तीन महीने अब भर्ती नहीं आएगी GDS की, ठीक है ना। इतने दिन तो आपको वेट करना पड़ेगा, तो क्या इतने दिन तक आप लोग बैठे रहोगे क्या? जो अदर गवर्नमेंट वैकेंसीज के बारे में मैं जानकारी देता हूँ उस वीडियो को आप लोग देखा करो यार। देखिए भले ही आप अप्लाई कीजिए या ना कीजिए, लेकिन कम से कम आपके अंदर जानकारी तो रहेगी ना, आपको मालूम तो होगा ना कि हाँ इस विभाग में भी वैकेंसीज आती है, इसमें एज सैलरी सिलेक्शन प्रोसेस इस प्रकार से होता है। तो इस चीज़ को आप लोग देखा कीजिए, आप लोग समझा कीजिए। देखिए आप ही के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, इतनी मेहनत आप ही के लिए करता हूँ और किसी के लिए नहीं करता हूँ। तो आपका भी थोड़ा सा फर्ज बनता है कि वीडियो को देखा कीजिए, वीडियो को लाइक किया कीजिए। अभी तक चैनल पे अगर नए हो, पहली बार हो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। अगर इस अपडेट के रिगार्डिंग में किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन खुला है, पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई भी दूंगा। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।